Hello girls, welcome back my YouTube channel zoology notes and lecture. तो आज का topic है infanticide. Infanticide स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके। साथ ही साथ अगर आपको किसी और topic के वीडियो चाहिए, notes चाहिए, तो आप कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए आज का topic स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम कंटेंट देखते हैं कि इसमें हम पहले सेक्सुअल सिलेक्शन के बारे में जानेंगे, क्योंकि जो infanticide है वो सेक्सुअल सिलेक्शन के अंतर्गत आती है। इसके बाद हम सेक्सुअल सिलेक्शन के बाद हम infanticide को पढ़ेंगे। साथ ही साथ हम देखेंगे कि इसको कितनी कैटेगरी में बांटा गया है। तो इसको मेल और female जो होती है दोनों के द्वारा होता है infanticide. साथ ही साथ हम अनरिलेटेड यंग में देखेंगे और जो सिबलिंग किलिंग होती है उनको देखेंगे और लास्ट में कंक्लूजन देखेंगे। सो फर्स्ट है सेक्सुअल सिलेक्शन। समझते हैं कि सेक्सुअल सिलेक्शन होता क्या है। सेक्सुअल सिलेक्शन जो होता है वो तब होता है जब एक लिंग के जो मेंबर होते हैं, मतलब वन सेक्स के एनिमल्स के द्वारा अदर मेंबर्स के साथ मेटिंग करने के लिए कंपैक्ट करते हैं, मीन्स फाइट करते हैं, तो वो किस में आते हैं? सेक्सुअल सिलेक्शन में। होता क्या है कि जो मेंबर होता है, मेल या female जो होता है, दोनों के द्वारा ही infanticide होती है। सो, अभी हम सेक्सुअल सिलेक्शन पढ़ते हैं कि सेक्सुअल सिलेक्शन होता क्या है। तो सेक्सुअल सिलेक्शन तब होता है जब वन सेक्स के जो एक लिंग के जो मेंबर होते हैं, एक लिंग के मेंबर अदर मेंबर्स के साथ मेट करने के लिए, सेक्स करने के लिए कंपैक्ट करते हैं, फाइट करते हैं। एक सेक्स के मेंबर मतलब जो मेन मेल होते हैं वो अदर मेंबर्स के साथ मेटिंग के जो भी प्रिविलेज, जो भी विशेषाधिकार हैं उनको प्राप्त करने के लिए अदर मेंबर्स के साथ फाइट करते हैं। जैसे कि आपके डियर हो गए, लॉयन हो गए, ये सारे। जैसे अगर हम एग्जांपल की बात करें तो बहुत से अदर स्पीसीज, जैसे कि हम मान लेते हैं पीकॉक। पीकॉक के जो मेल होते हैं वो अपने अपीयरेंस या अपनी बिहेवियर के थ्रू क्या करती हैं कि जो female होती हैं उनको अट्रैक्ट करने के लिए, मेटिंग के लिए अट्रैक्ट करते हैं। और अट्रैक्ट करने के लिए वो क्या करते हैं कि वो मेल, अदर मेल जो होती हैं, मेल एनिमल्स, उन उनके साथ फाइट करते हैं। और फाइट में जो भी animal जो होते हैं विनर होते हैं, उनके साथ वो female जो होती हैं वो मेटिंग करती हैं।
सेक्सुअल सिलेक्शन इसलिए होता है क्योंकि जब आ, दो एनिमल्स में फाइटिंग होती है तो जो स्ट्रॉन्ग एनिमल्स होता है वही उस फीमेल के साथ मेटिंग के विशेषाधिकार होते हैं, उनके पास ही होते हैं, वही उनके साथ मेटिंग करते हैं ताकि जब वो उनके आने वाले जो वंश हैं उनमें स्ट्रॉन्ग जीन जो है वो ट्रांसफ़र हो सके। साथ ही साथ मेट का प्रिविलेज प्राप्त कर लेते हैं फाइट के थ्रू। तो इस जो इसमें जो फीमेल होती हैं उनको फ्री छोड़ दिया जाता है जिनके साथ उन्हें मैटिंग करनी होती है, और इस प्रोसेस को कहते हैं फीमेल चॉइस। अब देखते हैं कि infanticide होता क्या है, क्योंकि मेन topic तो infanticide है। तो infanticide क्या होता है? Infanticide involve the killing of young offspring by a mature animal of its own species. Animals में infanticide तब होता है जब अपने ही स्पीसीज के एक मैच्योर animal के द्वारा यंग ऑफस्प्रिंग की हत्या यानी कि किलिंग कर दिया जाता है। ये जो infanticide है इसको हम और अच्छे से डिटेल में आगे पढ़ेंगे। बस अभी इतना समझिए कि animal में क्या होता है कि infanticide अपने ही स्पीसीज के कोई मैच्योर ओल्ड एनिमल्स के द्वारा जो यंग ऑफस्प्रिंग है उनको किल कर दिया जाता है। मीन्स जो बच्चे होते हैं उनके जो कब्स होते हैं उनकी किलिंग infanticide है। Infanticide जो होती है वो पूरे animal kingdom में कई अदर स्पीसीज में भी पाया जाता है। अब जो infanticide है उनमें क्या क्या इंक्लूड होती हैं, तो माइक्रोस्कोपिक जो रोटिफर्स होते हैं वे आते हैं इनमें, insect, fish, amphibians, birds and mammals, ये सारे जो हैं infanticide में इन्वॉल्व होते हैं। जो infanticide है मैंने पहले बताया कि ये मेल और फीमेल दोनों के द्वारा ही होता है। साथ ही अब फिलियल जो infanticide है ये क्या होता है, तो भैया जो फिलियल infanticide है ये होता ये है कि अपने ही पेरेंट्स द्वारा, मीन्स पेरेंट्स के द्वारा अपने ही ऑफस्प्रिंग की किलिंग फिलियल infanticide के अंतर्गत आती है। आई होप यह समझ में आया हो।
अब this sometime involve consumptions of the young themselves which is termed filial cannibalism. Means इसमें कभी-कभी यंग का यंग में स्वयं का कंजप्शन इन्वॉल्व होता है। कंजप्शन मीन उपभोग, स्वयं का ही उपभोग में इंक्लूड होता है, जिसे फीलियल कैनिबलिज्म कहा जाता है। ओके, द बिहेवियर इज, अब हो क्या रहा है कि इसमें जो बिहेवियर है, ये बिहेवियर मैंने आपको पहले ही बताया कि इसमें microscopic rotifers, fish, amphibians, etc मतलब इस सारे जो चीज़ें हैं ये इन्वॉल्व होते हैं। तो जो फिश में infanticide है, बिहेवियर फिश में बहुत ही ज़्यादा व्यापक है और इसके साथ ही साथ कुछ जो टेरेस्ट्रियल एनिमल्स हैं उनमें भी देखा गया है। जैसे आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, ये मेल लॉयन, ये female lion, हो क्या रहा है, ये कब्स को किल कर रहा है। सो, इसके बारे में हम आगे देखते हैं डिटेल में, ज़्यादा समझ में आएगी। Infanticide इन्वॉल्विंग सेक्सुअल कॉन्फ्लिक्ट, अब ये होता क्या है? तो infanticide का यह रूप जो होता है लिंगों के बीच स्ट्रगल को रिप्रेजेंट करता है, जहां एक लिंग यानी कि वन सेक्स दूसरे का एक्सप्लॉइट करता, मतलब शोषण करता है। मीन्स एक दूसरे के साथ फाइट करते हैं, एक दूसरे को हार्म करते हैं, तभी तो पता चलेगा कौन स्ट्रांग है। जो स्ट्रांग होता है उन उसी को मैटिंग के लिए अधिकार प्राप्त होते हैं। तो आमतौर पर जो मेल होते हैं जो इस बिहेवियर से बेनिफिट होते हैं, आ, ऐसे केस में जहां मेल जो होते हैं वो पेरेंटल केयर में फीमेल के समान ही रोल प्ले करते हैं, और जहाँ पे विक्टिम होते हैं जो वो जो परपिट्रेटर्स होते हैं उनको उल्टा कर दिया जाता है। मीन्स कभी-कभी मेल infanticide करते हैं तो कभी female infanticide करते हैं। मीन्स कहने का मतलब ये है कि मेल और फीमेल दोनों के द्वारा ही infanticide होता है। तो चलिए हम एक एक करके देखते हैं। पहले हम पढ़ेंगे बाय मेल। बाय मेल में हम सबसे पहले देखेंगे, पहले समझते हैं topic कि जो infanticide है वो मेल के द्वारा कैसे होती है। तो हम infanticide by male langur, sorry यहाँ मेन लिखा गया है बट यहाँ पे होगा मेल, तो मेल langurs में देखेंगे।
सो मेन, सॉरी यहाँ भी मेन लिखा है, male langur that kill infant to gain more rapid sexual access to female. Means male langur जो होता है, जो मेल लंगूर, वो फीमेल तक अधिक तेज़ी से सेक्सुअल पहुंच प्राप्त करने के लिए इन्फेंट को किल करता है। मीन्स जो उनके शिशु होती हैं उन्हें किल करता है। कि जो फीमेल के शिशु होती हैं, जो इन्फेंट होती हैं, उन्हें वो किल कर देती हैं जो मेल लंगूर होती हैं वो, ताकि उस फीमेल के साथ मैटिंग कर सकें। अब जो न्यू कॉमर्स मेल होते हैं वो प्रीवियस रेजिस्टेंट मेल की जगह ले लेते हैं, उनको रिप्लेस कर देते हैं। और मीन्स कहने का मतलब ये कि दो मेल में फ़ाइट हुआ, एक तो उस में फीमेल के मेल के साथ अदर मे, मेल जो है उनका फाइट किया गया, तो जो न्यू मेल होते हैं वो ओल्ड मेल को फाइट करके हटा देते हैं, आउट कर देते हैं। जो न्यू मेल आते हैं वो उनकी ही फी, फीमेल के साथ मैटिंग करते हैं। पहले क्या करते हैं कि जो प्रीवियस रेजिस्टेंट मेल होती हैं उनकी जगह ले लेते हैं, ओल्ड मैन की जगह ले लेते हैं न्यू मेल। इसके बाद उस पुराने यानी कि ओल्ड मेल के जो भी इन्फेंट शिशु होते हैं उनको किल कर देते हैं और ओल्ड मेल की जो फीमेल है उनके साथ मैटिंग करते हैं जिन्होंने अभी अभी अपने बच्चे खो दिए होते हैं। In lion for example, infanticide कब होता है? infanticide अक्सर तब होती है जब मेल का एक न्यू ग्रुप यंग कब्स के साथ कई फीमेल वाले प्राइड से मेल को बाहर कर देता है। कहने का मतलब वही है कि न्यू मेल का ग्रुप जो है फाइट के थ्रू ओल्ड में जो ओल्ड ग्रुप है मेल की उनको फाइट के थ्रू आउट कर देते हैं और आने वाले मेल नाइन मंथ से कम ओल्ड के जो कब्स हैं उनका शिकार करते हैं, उनको उनको हंट करते हैं और उनको मारने की कोशिश करते हैं, किल करने का कोशिश करते हैं। हालांकि जो फीमेल लंगूर की तरह जो लॉयनिस होती है, जो शेरनियाँ होती हैं, वो भी अपने कब्स को प्रोटेक्ट करने के लिए कोशिश करती हैं और कभी-कभी वो सक्सेस भी हो जाती हैं। अपने कब्स को जीवित रखने वाली लॉयनिस जो होती हैं, शेरनियाँ जो होती है, टू ईयर के इंटरवल्स पर बच्चे को जन्म देती है, कब्स को जन्म देती है। लेकिन जिन फीमेल के जो बेबीज़ हैं वो मारे जाते हैं, अगर वो जन्म से पहले ही मारे जाते हैं तो वे तुरंत ही वापस से सेक्सुअल साइकिलिंग में आ जाती है, वापस से शुरू कर देती है सेक्सुअल साइकिलिंग और मीटिंग करती है अपने ही ऑफस्प्रिंग के किलर के साथ।
आई होप ये topic आपको समझ में आया हो। मेल लॉयन जो होती हैं, आ, मैंने एग्जांपल में बताया। सो यहाँ पे जो लॉयन है वो जो कब्स हैं उनको हंट, उनकी किलिंग करके ले जा रहा है। तो यहाँ पे क्या करता है, ये कब्स की किलिंग करता है जो कभी इन प्राइड्स के साथ थे। अब मेल जो एडल्ट मेल है उनको डिस्प्लेसिंग करने के बाद ये जो कब्स होते हैं उनको किल कर देते हैं। सो, बोलने का मतलब ये है कि मेल एक कब्स को पालता है, अपने साथ रखता है, जिसे उसने मतलब जो एडल्ट मेल है उनकी डिस्प्लेसिंग करने के बाद किल कर देता है उन कब्स को जो कभी उनके प्राइड्स के साथ भी थे। अब हम देखते हैं कि infanticide by male mouse. Male mouse में क्या होता है? Male male mice show great variation behaviour over time. Male mouse समय के साथ साथ बिहेवियर में वेरिएशन शो करते हैं और फीमेल के साथ मेट करने के बाद मेल माउस मिलने वाले किसी भी पप्स के प्रति बहुत ही ज़्यादा अग्रेसिव हो जाता है, आक्रोश हो जाता है उनमें, गुस्सा, और लगभग थ्री वीक तक ऐसा ही चलता है। जिसके बाद माउस के पप्स के प्रति प्रोटेक्टिव और पेरेंटल हो जाता है। अब ये थ्री वीक जो होता है माउस के लिए गेस्टेशन पीरियड होता है, गर्भधारण की अवधि होती है, ताकि जो माउस है वो infanticide से पेरेंटल बिहेवियर में परिवर्तन हो सके और उस टाइम को शो करता है जब उसके अपने बच्चे की पैदा होने की संभावना होती है। यदि एक फीमेल पहले से ही प्रेग्नेंट है और किसी स्ट्रेंज मेल के टेरिटरी में इंटर करती है तो इंटर करने के थ्री वीक के भीतर ही अगर वो अपने बच्चे को जन्म देती है तो जो पप्स हैं वो मेल के द्वारा मारा जाना निश्चित है। अब अगर वह एम्ब्रियो को पुनः अवशोषित मीन्स डिजॉल्विंग करके प्रेगनेंसी को समाप्त कर देती है तो न्यू पप्स के जन्म के समय तक मेल में एक हार्मोनल बदलाव हो चुका होगा और तब पैदा होने वाले यंग की सरवाइव करने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है।
अब हम देखेंगे protect against infanticide. So after the destruction of a clutch of egg, the male associated with the infanticide female mates with her and care for a new brood of her egg. एक के एक न्यू मतलब एक का एक समूह का एक, एक क्लच ऑफ एग के डिस्ट्रक्शन के बाद जो मेल होती हैं, मेल हैं वो infanticide करने वाली फीमेल के साथ एसोसिएट हो जाती हैं, जुड़ जाते हैं और उनके साथ मीटिंग करते हैं और उनके एक के लिए न्यू ब्रूड की केयर करता है। सो बाय female, female के द्वारा infanticide. इसी तरह जो jacana नामक एक वाटर बर्ड होती है, जैसे आप डायग्राम में देख रहे हैं, jacana नामक, jacana jacana female carry out infanticide. फिर तो ये जो jacana नामक वाटर बर्ड होती है, इनमें मेल एग और यंग जो होती है, यंग की विशेष केयर करते हैं। और जो टेरिटरी की डिफेंडिंग रक्षा करने वाली फीमेल होती हैं वो कभी-कभी ना अपने पड़ोसी के फीमेल के जो चिक्स हैं उन पे अटैक करती हैं, जिससे जो भी चिंता करने वाले मेल्स यानी कि जो ऑफस्प्रिंग की केयर करने वाले हैं, ऑफस्प्रिंग की जो केयर करते हैं, उन मेल को अपनी ही ऑफस्प्रिंग को त्यागने के लिए मजबूर कर देती है ये infanticide female. और infanticide female जो हैं उन मेल को ऑफस्प्रिंग छोड़ने के लिए मजबूर करने के बाद उनके साथ ही मेटिंग करते हैं। मीन्स इसके बाद वो infanticide करने वाली जो फीमेल होती है उनके साथ मेट करते हैं और एक का एक न्यू क्लच जो है वो एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब हम देखते हैं कि अनरिलेटेड यंग क्या होती हैं। तो इवोल्यूशनरी दृष्टि से अनरिलेटेड यंग की किलिंग करना और भी आसान है। क्यों आसान है? क्योंकि कई स्पीसीज में मेल अपने स्वयं के रिप्रोडक्टिव इंट्रेंस को आगे बढ़ाने के लिए उन इन्फेक्ट को किल कर देते हैं जो उनके अपने नहीं होते हैं। जैसे कभी-कभी होते हैं ना, जैसे एक बच्चे उसके सौतेली माँ के बीच कुछ कुछ। सो बोलने का मतलब ये कि इनमें होता है ये है कि जो उनके बच्चे नहीं होते दूसरे के होते तो वो किल कर देते हैं।
सो, ये तो सिर्फ एक एग्जांपल था। तो अब हम आगे देखते हैं कि एग्जाम्पल, फॉर एग्जांपल जो लॉयन के ग्रुप होती है, लॉयन ग्रुप में जो फीमेल होती है वो परमानेंट मेंबर होती है और ये समय समय पर दो या तीन मेल के ग्रुप जो होती हैं उनको ज्वाइंट हो जाती हैं, ज्वाइंट कर लेती हैं। और आमतौर पर एक फाइट के बाद जो प्रीवियस मेल होते हैं उनको आउट कर देते हैं, बाहर कर देते हैं। और प्रत्येक टेक ओवर में न्यू मेल के सभी यंग कप्स को प्राइड में किल कर देते हैं, विशेष रूप से वे जो अभी भी फीमेल से मिल्क ले रहे होते हैं। अगर आप इमेज को देख रहे होंगे तो ये इसमें जो लॉयन है वो अभी-अभी एक कप्स को किल करके ले जा रहा है, जिसे उसने अभी-अभी किल तो किया है, ये कप्स को ले जा रहा है जो उसने किल किया है, लेकिन मेल के द्वारा infanticide आम बात है। जब वे प्राइड पर टेक ओवर कर लेते हैं तो इसका मतलब यह है कि मेल अपने कप्स को नहीं बल्कि प्रीवियस मेल जो होते हैं उनके द्वारा पैदा हुए जो इन्फेंट हैं उनको किल कर देते हैं। अब देखेंगे सिबलिंग किलिंग ईच अदर। कुछ केस में जो सिबलिंग है एक दूसरे को मारते हैं, मार डालते हैं। तो जो मॉक और उनके साथी हैं उन्होंने 1987 में ये शो किया कि जो ग्रेट एक ग्रेट होते हैं अक्सर सिबलिसाइड की प्रैक्टिस करते हैं और अपने ओल्डर जो ब्रदर सिस्टर हैं उनके द्वारा नेस्टिंग की एक्टिव किलिंग, जिसमें पेरेंट्स देखते हैं लेकिन उनको हस्तक्षेप नहीं करते, इंटरवेनिंग नहीं करते। इसमें होता यह है कि एक जो चीक होती है अपनी सिबलिंग को, जो अपनी सिबलिंग है उनको अपनी ही बीक से काट सकते हैं और यहाँ तक कि उन्हें पुश करके अपने नेट से, अपने घोंसले से बाहर कर सकते हैं। अब अगर हम कंक्लूज़न देखें तो कंक्लूज़न वही जो हमने अभी तक आपको बताया उनका सार है कि infanticide जो है वो ओल्डर एनिमल्स के द्वारा यंग एनिमल्स जो होती हैं उनकी किलिंग है, फीमेल और मेल दोनों के द्वारा की जाती है, जो पप से अनरिलेटेड होते हैं या अनफैमिलियर होते हैं। रिलेटेड माइस एंड वॉल्स की जो क्राउडेड पॉपुलेशन में infanticide की संभावना इससे कहीं अधिक है कम भीड़ वाली परिस्थितियों में, मीन्स जहाँ पे पॉपुलेशन ज़्यादा होगी infanticide ज़्यादा होगी और जहाँ कम पॉपुलेशन है वहाँ infanticide भी कम होगी। सो, आज का topic यहीं तक। Thank you.